जय हिंद दोस्तों, तो हम लोग आज से शुरू करने जा रहे हैं Bihar SSC CGL 3rd 2022, यानी कि सचिवालय सहायक और bpsc assistant दोनों का PRACTICE SET हम लोग करने जा रहे हैं। और चूँकि दोनों का सिलेबस एक ही है तो हम लोग इसमें सामान्य अध्ययन करेंगे और सामान्य विज्ञान यानी कि टोटल 75 क्वेश्चन हम लोग करेंगे। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ पर खोली थी? ऑप्शन ए है कोचिन में, मुंबई में, पुणे में या पणजी में। तो इन्होंने पहली व्यापारिक कोठी खोली थी कोचिन में खोली थी, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? ऑप्शन है बहादुर शाह जफर, मोहम्मद शाह, अकबर या फिर शाह आलम। तो भारत का अंतिम मुगल सम्राट था बहादुर शाह जफर था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि पानीपत की तृतीय युद्ध 1761 ईस्वी में किसके बीच लड़ा गया था? ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है, ऑप्शन डी है। तो ये लड़ा गया था मराठा एवं अहमद शाह अब्दाली के सेना के बीच लड़ा गया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ करने से पूर्व लॉर्ड इरविन को 11 सूत्री अल्टीमेट्स भेजा था, इसमें निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं था? Option A, option B, option C, option D में कौन सा हो जाएगा उत्तर? तो इसका उत्तर हो जाएगा गौ हत्या पर प्रतिबंध, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि निम्नांकित कथनों में से दक्कन दंगों के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? Option A, option B, option C, option D, इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इन दंगों के मुख्य केंद्र नागपुर और भोपाल थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि संथाल विद्रोह कहाँ हुआ था? छोटा नागपुर, मैमनसिंह, पुणे एवं थाने या त्रिपुरा। तो ये विद्रोह हुआ था छोटा नागपुर में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, खजुआ का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? ऑप्शन ए है कि दारा एवं सूजा के बीच, ऑप्शन बी है सूजा एवं औरंगजेब के बीच, ऑप्शन सी है औरंगजेब एवं मुराद के बीच, ऑप्शन डी है मुराद एवं दारा शिकोह के बीच। तो ये लड़ा गया था सूजा और औरंगजेब के बीच में लड़ा गया था। खजुआ का युद्ध जो लड़ा गया था सूजा और औरंगजेब के बीच लड़ा गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, पानीपत की तृतीय लड़ाई में मराठों की हार का सबसे प्रमुख कारण क्या था? ऑप्शन ए है कि मराठा सेना घिर गई थी, ऑप्शन बी है कि अहमद शाह अब्दाली अधिक कुशल सैन्य नेता थे, ऑप्शन सी है अफगान तोपखाना अधिक श्रेष्ठ था, ऑप्शन डी है कि भाऊ ने लड़ाई 2.5 मास के लिए टाल दी।
इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भाऊ ने लड़ाई ढाई मास के लिए टाल दी। आगे क्वेश्चन है किस मुगल बादशाह के काल में सैयद भाई प्रभावशाली और शक्तिशाली बने? ऑप्शन है कि बहादुर शाह, ऑप्शन बी है जहांदार शाह, ऑप्शन सी है फर्रुख सियर और ऑप्शन डी है मोहम्मद शाह। इसका उत्तर हो जाएगा फर्रुख सियर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि लाल कुंवर नाम की वैश्या किस मुगल शासक राजकाज में अति प्रभावशील थी? ऑप्शन ए है कि बहादुर शाह प्रथम के समय, या ऑप्शन बी है कि फर्रुख सियर के समय, ऑप्शन सी है जहांदार शाह, ऑप्शन डी है अहमद शाह। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बहादुर शाह प्रथम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि महावीर स्वामी के पिता एक जनपद के राजा थे, उनका नाम शुद्धोधन था, सिद्धार्थ था, या विचित्र सेन था, या फिर अग्नितेज था। तो इनका नाम था सिद्धार्थ था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन है मेंडल ने, मॉर्गन ने, डार्विन ने, या बीडल और टैटम ने। तो ये किया था बीडल और टैटम ने किया था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि आधुनिक अनु, अनु, अनुवांशिकी का जनक माना जाता है। ऑप्शन है ग्रेगर मेंडल को, या फिर वाटसन और क्रिक्स को, या फिर विलियम बेटसन को, या कॉर्नबर्ग को। तो ये माना जाता है मेंडल यानी ग्रेगर मेंडल को माना जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि अनुवांशिकी की आधारभूत इकाई जीन का सबसे पहले प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया था। ऑप्शन ए है कि वाटसन और क्रिक के द्वारा, या ऑप्शन बी है गिरनार मेंडल ने, या ऑप्शन सी है कि आर्थर कार्नवेल कार्नबर्ग ने, या फिर ऑप्शन डी है कि इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर हो जाएगा आर्थर कॉर्नबर्ग ने, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि वह गुणसूत्र जो मनुष्यों में लिंग का निर्धारण करता है उसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं, अन्य गुणसूत्रों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है, option B, option C, option D है। इन चार ऑप्शन में से कौन सा हो जाएगा?
इसका उत्तर हो जाएगा अलिंग सूत्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बीमारी अनुवांशिक है? हीमोफीलिया या फिनाइल इलिकिटोन्यूरिया या फिर दांत कोशिका रक्त न्यूनता या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी जो है ये एक बीमारी अनुवांशिक है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है, एक श्वेत वर्ण स्त्री एक काले पुरुष से विवाह करती है, उनके चार बच्चे होते हैं, दो लड़के और दो लड़कियां। किस समानुपात में यह बच्चे काले होंगे? ऑप्शन है, इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कोई नहीं हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, कुछ मानव रोग अनुवांशिक तौर से नियंत्रित होते हैं, यह सबसे पहले किसने प्रमाणित किया था? चार ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इनमें से? इसका आंसर हो जाएगा ए ई गैरोड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे को चलिए देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी बीमारी अनुवांशिकी द्वारा नियंत्रित होती है? ऑप्शन है, देखिए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा L cap alkaptonuria, option number C हो जाएगा। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है, जीवाणु भोजी कौन होते हैं? ऑप्शन है ए बी सी डी, कौन सा ऑप्शन नंबर, अब कौन सा उत्तर हो जाएगा इनमें से? तो इनमें से हो जाएगा जीवाणु को संक्रमित करने वाले विषाणु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से अंडे देने वाले स्तनधारी कौन है? ऑप्शन ए है कि उदबिलाव है, ऑप्शन बी है ओपासम है, ऑप्शन सी है कंगारू है, ऑप्शन डी है डक बिल्ड प्लेटिपस है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डक बिल्ड प्लेटिपस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार संविधान द्वारा दिए गए मौलिक अधिकार की सूची में नहीं परंतु सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मौलिक अधिकार माना जाता है? ऑप्शन ए है समानता का अधिकार, ऑप्शन बी गोपनीयता का अधिकार, और ऑप्शन सी है न्यायिक संरक्षण का अधिकार, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से किस विषय से संबंधित संवैधानिक संसद द्वारा पारित किए जाने के पश्चात कम से कम आधे राज्यों द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए है मौलिक अधिकार, ऑप्शन बी है मौलिक कर्तव्य, ऑप्शन सी है संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका उत्तर हो जाएगा संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे है कि भारतीय राज्यों की सीमाएं कौन बदल सकता है? ऑप्शन ए संसद द्वारा दो तिहाई बहुमत से संबंधित राज्यों की पूर्व अनुमति के पश्चात, ऑप्शन बी एक संसद साधारण बहुमत से, ऑप्शन सी एक संसद दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत से कर सकता है, या फिर ऑप्शन डी है राष्ट्रपति संबंधित राज्यों की अनुमति से। तो इसका उत्तर हो जाएगा संसद साधारण बहुमत से जो किसी भी राज्य की सीमाएं में परिवर्तन कर सकता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकता यदि वह, ऑप्शन है कि वह स्वयं राष्ट्रपति पद पर के लिए उम्मीदवार है, ऑप्शन बी विधानसभा में अपना बहुमत सिद्ध नहीं कर पाता है, या ऑप्शन सी है राज्य में काम चलाऊ सरकार का नेतृत्व कर रहा हो, ऑप्शन डी है राज्य की विधान परिषद का सदस्य हो। तो इसका उत्तर हो जाएगा राज्य की विधान परिषद का सदस्य हो, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन, राज्य की विधान परिषद विधानसभा द्वारा पारित विधेयक को अधिक से अधिक कितनी देर तक वह पास होने से रोक सकती है? ऑप्शन ए है छः मास, ऑप्शन बी तीन मास, ऑप्शन ए सी है एक मास, ऑप्शन डी है सात मास। तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन मास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि शून्य काल से हमारा अभिप्राय अभिप्राय है। ऑप्शन है एक घंटे की उस अवधि से है जिसमें वित्त विधेयक प्रस्तुत किए जाते हैं। ऑप्शन बी है कि प्रश्न काल के उपरांत के उस घटने से है जिसमें सदस्य सर्वाधिक महत्व के विभिन्न विषयों पर आवाज़ उठाते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? ये चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद का भाग नहीं है, अतः उसके उसे इसकी बैठकों में भाग लेने की अनुमति नहीं है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से किस मामले में राष्ट्रपति से मंत्रिपरिषद के परामर्श पर कार्य करने की अपेक्षा की जाती है? ये ऑप्शन है, बताइए इसमें से कौन सा हो जाएगा।
इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, राज्यपाल की निम्न स्वविवेक शक्तियों में से कौन सी गलत है? ये चार ऑप्शन है, बताइए इसमें से कौन सा हो जाएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, कुछ समय पूर्व निर्मित दल बदल विरोधी नियम के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति दल बदलता है तो उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा तथा वह, ये ऑप्शन है, इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा इसमें से। तो इसका उत्तर हो जाएगा और बी दोनों, यानी कि option number A option B, यानी दोनों सही है। शेष अवधि के लिए लाभकारी राजनीतिक पद पर नहीं बना रह सकता, ऑप्शन नंबर ए भी सही है। ऑप्शन नंबर बी है कि उसी अवधि में विधायिका का सदस्य नहीं बन सकता, तो ये भी सही है, यानी हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ए और बी दोनों। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय भौगोलिक सामान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का अंग था? ऑप्शन ए है पुष्कर द्वीप का, ऑप्शन बी है जम्बू द्वीप का, ऑप्शन सी है कांच द्वीप का, ऑप्शन डी है कुश द्वीप का। तो यह था जम्बू द्वीप का, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? ऑप्शन है उर्दू, ग्रीक, फारसी, अरबी। तो यह किया गया था ग्रीक में किया गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा है। ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आठ डिग्री चार सेकंड उत्तरी अक्षांश हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि भारतीय मानक समय आधारित है। ऑप्शन है, कौन सा उत्तर हो जाएगा इन चार में से? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, साढ़े बयासी डिग्री जो है यहाँ पूर्व देशांतर पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन के भारत का प्रमाणिक समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है। ऑप्शन ए है दिल्ली के समीप, ऑप्शन बी कोलकाता के समीप, ऑप्शन सी इलाहाबाद के समीप, ऑप्शन डी है भोपाल के समीप। तो इसका उत्तर हो जाएगा इलाहाबाद के समीप हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच टाइम में कितना का अंतर है? ऑप्शन ए है, बी है, सी है और डी है, इनमें से कौन सा उत्तर हो जाएगा?
तो ये अंतर है साढ़े पाँच घंटे का, यानी पाँच घंटे और तीस मिनट का। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के भारत का धूर दक्षिणी भाग की भूमध्य रेखा से कितनी दूर है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो इनकी दूरी है आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन कि भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा उत्तर हो जाएगा सही? तो भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि चीन की राजधानी क्या है? ये ऑप्शन है, चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा उत्तर हो जाएगा बताइए। तो चीन की राजधानी हो जाएगी बीजिंग हो जाएगी। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है कि चीन की मुद्रा का क्या नाम है? ये ऑप्शन है, युआन है, दिनार है, रुपया है और येन है। तो चीन की मुद्रा का नाम है युआन है। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? ऑप्शन ए है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी है साम्यवादी अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी है कि समवर्तर समवर्तर अर्थव्यवस्था, ऑप्शन डी है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो भारतीय अर्थव्यवस्था है मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है मिश्रित अर्थव्यवस्था की से क्या अभिप्राय है? इन चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर हो जाएगा? मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है? तो ये अब सरकारी एवं निजी क्षेत्रों का अस्तित्व है, स अस्तित्व है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। सरकारी और निजी क्षेत्र दोनों का हस्तक्षेप रहता है तो उसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है कि आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत की गिनती होती है। ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो इनकी गिनती होती है विकासशील राष्ट्र के रूप में होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सफल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे अधिक योगदान है? इन चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो सबसे अधिक योगदान है तृतीय क्षेत्र से, तृतीय क्षेत्र से सबसे अधिक योगदान है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था जिसमें, ये ऑप्शन है, तो बंद अर्थव्यवस्था का मतलब होता है न तो निर्यात होता है और न ही आयात होता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के भारत की श्रम शक्ति का लगभग कितना प्रतिशत भाग कृषि में लगा हुआ है? अड़तालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, चौवन प्रतिशत या फिर चौंसठ प्रतिशत। ये लगी हुई है चौवन प्रतिशत लगी हुई है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? भाग छः में, भाग सात में, भाग आठ में या फिर भाग नौ में? तो पंचायती राज के बारे में भाग नौ में दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस भाग में नगरपालिकाओं से संबंधित प्रावधान है? भाग चार के क में, भाग नौ के क में या भाग चौदह के क में या फिर भाग बाईस में? तो इसका उत्तर हो जाएगा भाग नौ के क में जो है नगर पालिका के बारे में बताया गया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है कि संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है? भाग तीन में, भाग चार में, भाग पाँच में या फिर भाग छः में? ये कहा गया है भाग चार में कहा गया है। ग्राम पंचायत के बारे में बताया गया भाग चार में है। भाग चार के किसमें? अनुच्छेद चालीस में है। आगे क्वेश्चन है भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों का ग्राम पंचायत को संगठित करने का निर्देश देता है? तो ये देता है अनुच्छेद चालीस देता है। कौन सा देता है? अनुच्छेद चालीस। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही उत्तर हो जाएगा? तो ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों का कार्यक्रम के बारे में बताया गया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के दो पदार्थों को पृथक करने की प्रभावी क्रिस्टल विधि, क्रिस्टलीय विधि निम्नलिखित में से किसके अंतर पर आधारित है? इन चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो ये आधारित है विलेयता पर आधारित है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है विभिन्न तत्वों के निश्चित अनुपात में संयोग पर संयोग पर प्राप्त होते हैं। समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण या यौगिक या फिर उपधातु। तो ये प्राप्त होती है यौगिक प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का भार के आधार पर अनुपात क्रमशः कितना होता है? ये चार ऑप्शन में से कौन सा हो जाएगा?
तो ये अनुपात होते हैं वन रेशियो आठ का होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन द्रव धातु है? ब्रोमीन, जल, मरकरी या फास्फोरस? तो ये द्रव धातु कौन सा? मरकरी है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी उपधातु है? आर्सेनिक, मरकरी, आयरन या फिर ऑक्सीजन? तो इसमें से उपधातु है आर्सेनिक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन यौगिक है? ऑप्शन ए टूथपेस्ट है, चीनी है, सीमेंट है या कोल्ड ड्रिंक है। तो यौगिक का पूछा जा रहा है तो यौगिक है चीनी है। कौन सा है? चीनी है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है? कांस, कांसा, एल्यूमिनियम, मरकरी या सोडियम? तो तत्व नहीं है, कांसा हो जाएगा, जो कि एक तत्व नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मिश्रण है तांबा, पीतल, जस्ता, सोना। तो पीतल क्या एक मिश्रण, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन, अभिकेंद्र बल किसे कहा जाता है? ये ऑप्शन है, ये सब में से ऑप्शन में से कौन सा उत्तर हो जाएगा? तो अभिकेंद्र बल कहा जाता है जो कि केंद्र की ओर लगने, लगने वाले बल को अभिकेंद्र बल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि परमाणु के अंदर न्यूट्रॉन की उपस्थिति की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड में, नील्स बोर ने या जे चैडविक ने या इनमें से कोई नहीं। तो ये किया था जे चैडविक ने किया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसकी भी खोज की थी किसने? जे चैडविक ने किया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, जल के अपचयन से प्राप्त गैस होती है हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या एच टू ओ टू या हीलियम। तो ये प्राप्त होती है हमें एच टू होती है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन, सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है कितना होता है? ऑप्शन है, इन चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर सही हो जाएगा?
तो ये होता है बाईस दशमलव चार लीटर होता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वायु में पीतल का रंग फीका पड़ जाता है? ऑप्शन है नाइट्रोजन, हाइड्रोजन सल्फाइड, ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। सामान्यतः क्वार्ट्ज घड़ियों आदि में प्रयुक्त होने वाले क्वार्ट्ज क्रिस्टल रासायनिक रूप से किसके बने होते हैं? कौन सा उत्तर हो जाएगा इन चार ऑप्शन में से? तो ये बना होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा है, नारायण पंडित है, नागार्जुन है या फिर वात्सल वात्स्यायन है। तो इनके लेखक है हितोपदेश नामक पुस्तक लेखक कौन है? नारायण सिंह है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन है। आगे है कि शाहनामा के रचनाकार कौन है? तो शाहनामा कौन? उतबी है, फिरदौसी है या फिर अलबरूनी है या फिर बर्नी है। तो शाहनामा के रचनाकार है फिरदौसी है। कौन है? फिरदौसी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश से संबंधित मशहूर फुटबॉलर पेले का बयासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो ये ब्राज़ील के है या क्रोएशिया से या पुर्तगाल से या अर्जेंटीना से है? तो ये कहाँ से है? क्रोएशिया से है। कहाँ से? क्रोएशिया से है। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन कि हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू कौन सी बार इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं? चौथी बार, पांचवी बार, छठी बार या फिर आठवीं बार? तो ये बने अभी छठी बार बने हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे पहले के आर गौरी उस अम्मा नेशनल अवार्ड से के लिए चुना गया है? ऑप्शन है ए है, बी है, सी है, डी है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डॉक्टर एलिडा गवेरा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने हैं?
तो ये बने हैं अनिल कुमार लाहोटी बने हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन के हाल ही में किस किसे भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया संतोष कुमार यादव को किया गया है। आगे क्वेश्चन है कि प्रति वर्ष पूरे भारत में 25 दिसंबर को सुशासन दिवस यानी गुड गवर्नेंस डे किन के जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों आज का सेट हमारे यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अब अगले सेट में।